नमश्कात दोस्तों आस्वीका बहुत बहुत स्वागेते हमारे स्यूटूब चैनल खुशाल जिन्गी में तो आज की स्यूटू में आपको बताऊंगी ऐसे चार पक्षियों के बारे में जिनका घर में आना अश्यू माना जाता है तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं और अबे तक हमारे जनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे जनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजेगा तो चले पिना किस देरी के अपने वीडियो को श्रू करते हैं तो वास्तो शास्त्र के नुसार कुछ पक्षी ऐसे होते हैं जो आपके घर में आ जाने पर आपके पूरे पैवार को पूरी तरह से बरबाद कर सकते हैं और यहां तक की गर्वती महिला के लिए भी यह अच्छे नहीं माने जाते हैं और ये कुछ पक्षी गलती से आपके घर में नहीं आने चाहिए नहीं तो आपके घर का अंजाम बुराव सकता है और ऐसा माला जाता है कि इन पक्षियों का आपके घर में होना बहुत ही अशुप होता है और प्राचीन काल से ही लोग कुछ पक्षियों को घर में आने को अश तो शास्त्रों के निसार ऐसा माना जाता है कि यदि आपके घर में कबूत या फिर छोटी छोटी चिडियां वोसला बना लिया गरें तो ये बहुत ही शुपसंकेत होता है और ऐसा माना जाता है कि उस घर में मातलश्मी के होने का सबूत होते हैं और ऐसे घर में कभी परशाणी नहीं आती है बलकि खुश्यों का तांता लगा रहता है तो चलिए हम बात के लेते हैं अशुर पक्षो के बारे में सबसे पहला चमकादर तो पौरारिक मारताओ के इसार यदि घर में चमकादर गुश जाए तो उस घर में बिमारिया, मौद, बरवादी अपना बसेरा बना लेती है और वहीं अनेग लोग का मारना है कि घर में चमकादर होने से पुरा पईबार तूट कर भिकर सकता है और उस घर में मनुसियां चाह सकती है दूसरा पक्षी कववा तो कववे का बार बार घर में आना या आपके घर में घोसला बनाना अच्छा नहीं माना जाता है और वहीं सपने में अगर कववे का आना भी कई तिरा के संगेत दे सकता है जैसे सपने में कववे की आवाज सनाए देना या फिर घर में कववा बैठा देखना कहीं से समचार आने का संकेत होता है तीसरा टिटेरी ऐसा माला जाता है कि टिटेरी जिसन पेड़ पर या फिर किसी घर में अचानक से रहें लगे तो कहीं से भुगम पाने के संकेत मिलते हैं क्योंकि टिटेरी हमेशे जमीन पर ही रहती है और जमीन पर ही अपने अंडे देती है और इनका घर में अचानक बैठना आपके लिए अच्छा संकेत नहीं होता है चौथा और आगरी उल्लू तो अगर आपके घर में बार बार उल्लू चला आता है और बार बार एकी दिशा में चलाता रहता है तो यह बहुत ही अश्रू संकेत माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि एक दो बार घर में उल्लू आने पर खुश्यों आ जाती है लेकिन अगर वो उलू को बार बार आपके घर में आने लगे तो ये बरबादी के लक्षिर होते हैं तो आज के लिए विडियो पसना आगे तो प्लीज मैचल को लाइक, सस्क्राइब और शेयर करेगा और साथी साथ हमारे शॉर्ट्स वीडियो को भी सपोर्ट करेगा मिलते हैं आज से अपनी एगली वीडियो में तब तक लिए नमस्कार और अपना ध्यान रखें